हेलो एवरीवन, हमने चैप्टर नंबर वन स्टार्ट किया था matrices of BSc first semester algebra. उसी चैप्टर को हम आज इस वीडियो में आगे कंटिन्यू करेंगे। हम एक्सरसाइज 1.2 के कुछ एग्जांपल्स कर रहे थे तो उनको ही आगे हम कंटिन्यू करते हैं। तो एग्जांपल नंबर सिक्स क्या है? Show that every square matrix is uniquely expressible as the sum of Hermitian and skew Hermitian matrix. क्या क्या रखा है इस एग्जांपल में कि हम किसी भी Square Matrix को यूनिकली एक्सप्रेस कर सकते हैं as the sum of Hermitian और Skew Hermitian matrix. इसको हमें प्रूव करना है। कोई भी आपके पास Square Matrix है ए, मान लेते हैं कोई ए हमारे पास Square Matrix है, उसको हम किसकी फॉर्म में लिख सकते हैं? As the sum of Hermitian और Skew Hermitian matrix. कि मैं Hermitian और Skew Hermitian matrix की सम के फॉर्म में लिख सकते हैं, उनकी एडिशन के फॉर्म में लिख सकते हैं, ठीक है। और जो हमारे पास ये एक्सप्रेशन आएगा in the sum of Hermitian और Skew Hermitian matrix वाला, ये आपका यूनिक होगा, ठीक है। इसको हम एक ही वे में Hermitian और Skew, Skew Hermitian matrix की सम की फॉर्म में हम लिख सकते हैं, ठीक है, एक ही वे होगा। तो सबसे पहले हम क्या प्रूव करेंगे कि हम जो हमारी जो ए matrix है, जो कि Square Matrix है, उसको हम Hermitian और Skew Hermitian के सम की फॉर्म में लिख सकते हैं। दूसरा हम क्या प्रूव करेंगे, जो हमारे पास ये एक्सप्रेशन आएगा वो यूनिक होगा, मतलब कि हम यूनिकनेस को भी प्रूव करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। Let A be any square matrix. हम मान लेते हैं कि ए हमारी कोई भी Square Matrix है, ठीक है। तो ए को हमें क्या प्रूव करना है, सम ऑफ Hermitian और Skew Hermitian matrix की फॉर्म में प्रूव करना है। तो हम ए से स्टार्ट करते हैं। ए को हम ऐसे ले सकते हैं one by two into two A, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि टू से टू कट ही जाएगा तो ए ही आ जाएगा। अब देखिए ये टू ए है, टू ए को हम ऐसे लिख सकते हैं ए प्लस ए, क्योंकि ए प्लस ए क्या होता है, टू ए तो होता है, तो ए प्लस ए लिख दिया। अब हम क्या करते हैं, A plus A as it is, एक बारी ए थीटा को हम ऐड कर देते हैं, एक बारी ए थीटा को हम सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, ठीक है। तो ऐसे लिख दिया A theta minus A theta, क्योंकि A theta minus A theta तो जीरो ही हो जाएगा, तो इसलिए लिख सकते हैं। अब हम क्या करते हैं, एक ए के साथ एक ए थीटा को लिख लेते हैं प्लस वाले को, ठीक है, प्लस दूसरे ए के साथ दूसरे ए थीटा को लिख लेते हैं, तो माइनस ए थीटा, ठीक है। अब जो ये वन बाई टू है इसको मैं इसके साथ भी लिख सकता हूँ और इसके साथ भी लिख सकता हूँ, तो ऐसे लिख सकता हूँ one by two A plus A theta plus one by two A minus A theta, ठीक है। जब आप वन बाई टू यहाँ से कॉमन ले लोगे तो फिर से यही टर्म तो आ जाएगी, तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, तो ऐसे लिख दिया। तो हमारे पास ए किसके इक्वल आ गया, one by two A plus A theta plus one by two A minus A theta. अब देखिए अगर आपने इससे प्रीवियस से प्रीवियस लेक्चर पढ़ा है तो आपको पता है कि जो ये वाली matrix होती है half A plus A theta, ये क्या होती है। अगर आपने इससे प्रीवियस से प्रीवियस लेक्चर पढ़ा है तो हमने वहाँ एक चीज़ प्रूव करी थी, वो क्या प्रूव करी थी एग्जाम्पल नंबर टू में, कि जो ए प्लस ए थीटा होता है वो क्या होता है, Hermitian matrix होती है, ठीक है। ए क्या है, एक matrix है, उसमें अगर हम उसी के ट्रांसपोज कॉन्जुगेट मतलब कि ए की पावर थीटा को ऐड कर देंगे तो हमारे पास जो न्यू matrix आएगी एडिशन के बाद वो क्या होगी, Hermitian matrix होगी। तो इसका मतलब ये जो matrix है ए प्लस ए थीटा ये क्या है, Hermitian है। और किसी भी Hermitian matrix के अंदर हम किसी नंबर को मल्टीप्लाई करवा देते हैं तो वो हमारे पास तब भी Hermitian matrix ही रहती है। तो वन बाई टू को अगर हम इसमें इसके अंदर मल्टीप्लाई करवा भी देंगे ए प्लस ए थीटा के अंदर, तब भी ये पूरी जो matrix रहेगी ये Hermitian ही रहेगी। हम क्या लिख सकते हैं पूरी matrix को, ये हमारी कौन सी matrix है, Hermitian matrix है, ठीक है। मैं आपको एग्जाम्पल नंबर टू दिखा भी देता हूँ। ये वाला एग्जाम्पल हमने करा था, ठीक है। तो इसमें हमने थर्ड पार्ट प्रूव किया था A plus A theta is Hermitian, ठीक है। और दूसरा हमने क्या प्रूव किया था, ए माइनस ए थीटा जो होता है वो हमारा Skew Hermitian होता है। अगर आपने इसे प्रीवियस से प्रीवियस वीडियो नहीं देखी तो आप जाके देख लेना, वहाँ हमने इसको प्रूव भी कर रखा है। इसलिए ये क्या है, Hermitian matrix है। और ए माइनस ए थीटा कौन सी matrix है, Skew Hermitian matrix है। ये भी हमने उस इलेक्शन में प्रूव करा था। अगर A minus A theta skew Hermitian है तो उसके अंदर हम किसी भी नंबर को जब मल्टीप्लाई करवा दें, वन बाई टू को मल्टीप्लाई करवा दें, वो भी हमारे पास क्या होगी, Skew Hermitian ही रहेगी। तो ये पूरी matrix half A minus A theta क्या है, Skew Hermitian है। तो यहाँ से हमारे पास क्या आ गया, A is equals to Hermitian matrix plus skew Hermitian matrix, skew Hermitian matrix. तो यहाँ से हमारे पास आ गया कि ए जो है वो सम ऑफ Hermitian और Skew Hermitian matrix के इक्वल होती है, ठीक है। और वो क्या है, half A plus A theta plus half A minus A theta. तो ये हमारे पास एक्सप्रेशन आ गया, ठीक है। तो ये हमने लिख दिया A is equals to half A plus A theta plus half A minus A theta. इसको मैं मान लेता हूँ ये क्या है, पी है। इसको मैं मान लेता हूँ ये क्या है, क्यू है। तो ए किसके इक्वल होता है, पी प्लस क्यू के इक्वल होता है। हेयर हमारी जो पी है वो क्या है, वो Hermitian matrix है और क्यू क्या है, Skew Hermitian matrix है, ठीक है। अब हम प्रूव करेंगे यूनिकनेस कि जो हमारे पास ये जो ये एक्सप्रेशन है A equals to P plus Q, ये यूनिक है। तो अब हम यूनिकनेस प्रूव करेंगे, यूनिकनेस। तो यूनिकनेस को हम कॉन्ट्राडिक्शन से प्रूव करेंगे। सबसे पहले हम ये मान के चलते हैं कि हमारे पास ऐसा एक और एक्सप्रेशन है, वो एक्सप्रेशन क्या है, A is equals to R plus S है। और लास्ट में हम क्या प्रूव कर देंगे कि जो हमारे पास जो ये एक्सप्रेशन था ये तो पी प्लस क्यू ही है, ठीक है ना। आर प्लस एस हमारे पास कोई एक्सप्रेशन है ही नहीं, ये तो पी प्लस क्यू है, बिल्कुल same to same P plus Q के इक्वल ही है। तो लास्ट में हम ये प्रूव कर देंगे। हमने मान के क्या चले थे, ये कोई अलग एक्सप्रेशन है इससे, पर लास्ट में हम प्रूव क्या कर देंगे कि जो ये एक्सप्रेशन है ये तो पी प्लस क्यू ही निकला, ठीक है। तो इसका मतलब हमारे पास एक्सप्रेशन यही रहेगा। किसी भी Square Matrix को हम Hermitian और Skew Hermitian matrix में सिर्फ एक वे में ही एक्सप्रेस कर सकते हैं, वो वे ये है। तो यहाँ हम मान लेते हैं कि ए किसके इक्वल है, आर प्लस एस के इक्वल है। अब हम क्या करते हैं, टेकिंग, हमें मतलब और हमें प्रूव क्या करना है कि जो आर है वो पी के इक्वल है और जो एस है वो क्यू के इक्वल है, तभी तो ये पी प्लस क्यू के इक्वल प्रूव होगा। तो हमें आर को पी के इक्वल प्रूव करना है, एस को क्यू के इक्वल प्रूव करना है। तो करते हैं, सबसे पहले इसको हम इक्वेशन नंबर वन मान लेते हैं। Taking transpose conjugate both sides, both sides हम क्या कर देते हैं, ट्रांसपोज कॉन्जुगेट ले लेते हैं। तो ये आ जाएगा ए का theta is equals to R plus S का होल थीटा, ठीक है। अगर हमने लेक्चर नंबर टू देखा है तो लेक्चर नंबर टू में हमने एक प्रॉपर्टी देखी थी ट्रांसपोज कॉन्जुगेट की, वो क्या थी कि ए प्लस बी का होल थीटा किसके इक्वल होता है, ए का थीटा प्लस बी का थीटा, मतलब कि ए का ट्रांसपोज कॉन्जुगेट और बी का ट्रांसपोज कॉन्जुगेट। तो यहाँ तो ए प्लस बी की जगह क्या है, आर प्लस एस है, तो यहाँ जगह आर का थीटा प्लस एस का थीटा, तो ये आ गया। और ना स्टार्टिंग में आपको ये मान के चलना है कि जो ये आपके पास आर और जो एस है, आर जो ये एस है वो क्या है, आर हमारा Hermitian matrix है और जो एस है वो Skew Hermitian matrix है, ये हमें स्टार्टिंग में ही मान के चलना है, ठीक है। तो यहाँ आप लिख भी लेना कि लेट आर क्या है, Hermitian matrix है, और जो एस है वो Skew Hermitian matrix है, Skew Hermitian matrix है, ये आप पहले लिख लेना, ठीक है। तो आर हमारी कोई Hermitian matrix है, एस हमारी कोई Skew Hermitian matrix है, और ये दूसरी है, ठीक है। आर कोई हमारी कोई दूसरी Hermitian matrix है, एस कोई हमारी दूसरी Skew Hermitian matrix है जो पी और क्यू से अलग है। पर लास्ट में हम ये प्रूव कर देंगे कि ये दोनों मैट्रिसेस पी और क्यू के इक्वल ही थी, ठीक है। अब देखिए अगर हमारी आर Skew Hermitian matrix है तो आर जो थीटा होगा वो किसके इक्वल होगा, सॉरी अगर अब देखिए अगर आपकी जो ये आर है वो Hermitian matrix है तो इसका मतलब क्या है कि जो आर का थीटा है वो आर के इक्वल ही होगा, आर का ट्रांसपोज कॉन्जुगेट आर के इक्वल ही होगा, वही तो Hermitian matrix होती है जिस matrix का ट्रांसपोज कॉन्जुगेट उसी matrix के इक्वल हो। तो आर की आर थीटा की जगह हम क्या लिख सकते हैं, आर लिख सकते हैं, ठीक है। एस हमारे पास क्या है, हमने क्या माना है, Skew Hermitian matrix है, ठीक है। तो इसका मतलब एस का ट्रांसपोज कॉन्जुगेट किसके इक्वल होगा, माइनस एस के इक्वल होगा, क्योंकि ये Skew Hermitian matrix है। तो Skew Hermitian matrix वो वाली matrix होती है जिसका ट्रांसपोज कॉन्जुगेट उसी के नेगेटिव के इक्वल हो, ठीक है। तो एस थीटा की जगह हम माइनस एस लिख सकते हैं, तो ए थीटा किसके इक्वल आ गया, आर माइनस एस के इक्वल आ गया। इसको हम इक्वेशन नंबर टू मान लेते हैं, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, आपको सबसे पहले तो इन दोनों इक्वेशंस को ऐड करना है। ऐड करने के बाद आपके पास वैल्यू आएगी आर की, और उसके बाद आपको दोनों इक्वेशंस को क्या कर देना है, सब्ट्रैक्ट कर देना है फर्स्ट और सेकंड को, तो आपके पास फिर एस की वैल्यू आ जाएगी, क्योंकि हमें आर और एस की वैल्यू तो मेन निकालनी है, ठीक है। उसको तो हमें पी के इक्वल और एस की वैल्यू को तो हमें क्यू के इक्वल प्रूव करना है, तो इसलिए तो पहले आप क्या करोगे, adding Equation one and two add कर देते हैं, तो ए प्लस ए थीटा आ जाएगा, ए प्लस ए थीटा, ठीक है। एल एच एस को एल एच एस में ऐड कर दिया, is equals to R H S को आर एच एस में ऐड कर देंगे, तो R plus S plus R minus S, तो एस से एस कट गया, तो ए प्लस ए थीटा किसके इक्वल आ गया, टू आर के इक्वल आ गया, ठीक है। इसको हम थर्ड इक्वेशन मान लेते हैं। अब देखिए, अब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे इक्वेशन नंबर वन और टू को, सब्ट्रैक्टिंग इक्वेशन वन एंड टू, तो आर एच को आर एच एस में से सब्ट्रैक्ट कर देंगे, ए माइनस ए थीटा हो जाएगा। ऐसे ही सॉरी, ये एल एच एस को एल एच एस में सब्ट्रैक्ट करा है, अब ये आर एच एस को आर एच एस में से करेंगे, तो R plus S minus R plus S, ठीक है। यहाँ माइनस था ना, तो यहाँ प्लस था, तो जब हमने माइनस करा तो यहाँ माइनस आ गया, यहाँ प्लस आ गया, इसलिए यहाँ माइनस यहाँ प्लस आ गया। आर से आर कट गया क्योंकि एक प्लस are है एक माइनस are है, बचा क्या यहाँ टू एस, तो टू एस किसके इक्वल आ गया, ए माइनस ए थीटा के इक्वल आ गया। इसको हम इक्वेशन नंबर फोर्थ मान लेते हैं। सो आप क्या लिखोगे, फ्रॉम थर्ड हमारे पास क्या आ चुका है, ए प्लस ए थीटा किसके इक्वल है, टू आर के इक्वल है। और फ्रॉम फोर्थ हमारे पास क्या आ चुका है, ए माइनस ए थीटा जो है टू एस के इक्वल है, ठीक है। यहाँ से मैं आर की वैल्यू निकालूँ, क्या आएगी, one upon two A plus A theta. यहाँ से मैं एस की वैल्यू निकालूँ, क्या आएगी, one by two A minus A theta, ठीक है। अब देखिए a half A plus A theta हमने किसको माना था, यहाँ पी को माना था, ठीक है। Half A plus A theta को हमने क्या लिख दिया था, पी लिख दिया था, तो यहाँ भी half plus A A plus A theta ही आ रहा है, ठीक है। Half into A plus A theta ही आ रहा है, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, पी लिख सकता हूँ। तो यहाँ से हमारे पास आर किसके इक्वल आ गया, पी के इक्वल आ गया। अब देखिए half A minus A theta हमने किसको माना था, क्यू को माना था, ठीक है। तो यहाँ मैं क्या लिख सकता हूँ, क्यू लिख सकता हूँ, तो एस इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, क्यू आ जाएगा। तो यही तो हमें प्रूव करना था। तो हम कह सकते हैं हेंस दी एक्सप्रेशन, जो हमारे पास एक्सप्रेशन है, कौन सा expression, half A plus A theta, यहाँ ए भी लिखना है, A is equal to half A plus A theta plus half A minus A theta, जिसको हमने लिखा है A is equal to P plus Q is unique, ये हमारे पास यूनिक है, ठीक है। तो प्रूव हो गया। अब हम नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। नेक्स्ट एग्जांपल क्या है, example number seven, express the following matrix as the sum of Hermitian and skew Hermitian matrix. हमारे पास जो ये फॉलोइंग matrix है, ये वाली matrix, इसको हमें Hermitian और Skew Hermitian के सम की फॉर्म में एक्सप्रेस करना है, ठीक है। तो इससे जो हमने प्रीवियस एग्जांपल देखा है तो उसमें हमने एक रिजल्ट देखा था। वो रिजल्ट क्या था, अगर हम इस matrix को ए matrix मान लेते हैं तो हमारे पास जो ए होता है वो किसके इक्वल होता है, half A plus A theta plus half A minus A theta.
Half A plus A theta का क्या मतलब है? Hermitian matrix. Half A minus A theta का क्या मतलब है? Skew Hermitian matrix. इसका मतलब हमें half A plus A theta की वैल्यू को निकालना है, ठीक है, और half A minus A theta की वैल्यू को निकालना है, और इसी एक्सप्रेशन में हमें इसको पुट कर देना है, ठीक है, क्योंकि अगर ये ए matrix है तो ये वाली matrix किसके इक्वल होगी? Half A plus A theta के इक्वल होगी, plus half A minus A theta के इक्वल होगी, ठीक है। तो हमें half A plus A theta की वैल्यू को निकालना है, half A minus A theta की वैल्यू को निकालना है, और इसी इक्वेशन में हम वापस पुट कर देंगे तो हमारे पास ए matrix यानी कि ये वाली matrix समीश Hermitian और Skew Hermitian matrix के सम के इक्वल आ जाएगी, ठीक है। तो सबसे पहले हम ए प्लस ए थीटा निकालते हैं। ए प्लस ए थीटा निकाल लेंगे, इसको वन बाई टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास ये पहली matrix आ जाएगी। फिर ए माइनस ए थीटा निकाल लेंगे, उसको वन बाई टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास ये दूसरी matrix आ जाएगी। ए प्लस ए थीटा को निकालने से पहले हमें तो ए थीटा तो निकालना पड़ेगा ना, तभी तो हम ए में प्लस करेंगे इसको, ठीक है। तो ए प्लस ए थीटा निकालने से पहले हम ए थीटा निकालते हैं कि ए थीटा क्या है हमारा। तो ए थीटा क्या होता है वैसे? ए थीटा का मतलब होता है ट्रांसपोज कॉन्जुगेट ऑफ ए, ठीक है। या तो आप जो हमारे पास ये matrix है इसका पहले ट्रांसपोज कर दो फिर कॉन्जुगेट कर दो, या ऐसे कर सकते हो कि पहले आप कॉन्जुगेट कर दो फिर ट्रांसपोज कर दो, ठीक है। तो हम पहले कॉन्जुगेट कर देते हैं फिर ट्रांसपोज कर देंगे, तो ये निकालना है मतलब हमें। तो पहले हम क्या निकालेंगे, ए कॉन्जुगेट निकाल लेंगे, ठीक है। ए कॉन्जुगेट वो क्या होता है, ए कॉन्जुगेट का क्या मतलब है कि matrix में जहाँ जहाँ आयोटा वाली टर्म है, आयोटा वाली टर्म है उसके आगे का जो साइन है उसको चेंज कर दो। तो यहाँ फाइव माइनस थ्री आयोटा है, ये आ जाएगा फाइव प्लस थ्री आयोटा, ठीक है। माइनस साइन था ना आगे, तो हमने ट्रांसपोज कर सॉरी कॉन्जुगेट कर दिया, तो आयोटा के आगे वाली जो टर्म थी उसका जो साइन है वो क्या हो गया, चेंज हो गया, प्लस का हो गया। यहाँ क्या है टू आयोटा, तो यहाँ जाएगा माइनस टू आयोटा। यहाँ क्या है थ्री प्लस फाइव आयोटा, तो यहाँ जाएगा three minus five iota, iota से पहले वाला साइन चेंज हो गया। यहाँ सिक्स है, यहाँ आयोटा वाली टर्म नहीं है तो ये सिक्स ही रहेगा। ये सेवन आयोटा मतलब सेवन माइनस सेवन आयोटा, ये one minus four iota, one plus four iota आ जाएगा। ये minus two plus seven iota, तो ये minus two minus seven iota, यहाँ माइनस फोर आयोटा और ये सेवन एज it is, ठीक है। हम अब हमें क्या करना है, हमें अब इस टर्म का मतलब कि इस matrix का ट्रांसपोज कर देना है, मतलब कि ए कॉन्जुगेट का ट्रांसपोज किसके इक्वल होता है, ए थीटा के इक्वल ही होता है, ठीक है। ये कर देते हैं। ट्रांसपोज करने का क्या मतलब है, रोज को कॉलम में चेंज कर दो, तो फर्स्ट रो है इसको मैं कॉलम में लिख देता हूँ, सेकंड रो है इसको मैं कॉलम में लिख देता हूँ, थर्ड रो है इसको भी मैं कॉलम में लिख देता हूँ, थर्ड कॉलम में।
तो हमारे पास ये आ गया ए थीटा, ये आ गया। अब हम ए थीटा में किसको ऐड कर देंगे, ए को ऐड कर देंगे, ठीक है। ए को ऐड कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ए प्लस ए थीटा आ जाएगा, ठीक है। फिर उसको वन बाई टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो करते हैं, तो A plus A theta, A matrix कौन सी है जो हमें क्वेश्चन में गिवन है वो क्या है, five minus three iota, six minus two plus seven iota, two iota, seven iota, four iota, three plus five iota, one minus four iota, seven plus A theta क्या है, ये वाली matrix है तो इसको लिख देते हैं five plus three iota, six minus two minus seven iota, minus two iota, minus seven iota, minus four iota, three minus five iota, one plus four iota, seven. अब हमें क्या करना है, ऐड ही तो करना है, तो कर देते हैं। देखिए five minus three iota plus five plus three iota, तो ये दोनों कॉम्प्लेक्स नंबर्स हैं। कॉम्प्लेक्स नंबर्स को कैसे ऐड करते हैं, five minus three iota plus में फाइव प्लस थ्री आयोटा लिखना है, तो फाइव प्लस थ्री आयोटा, जो आयोटा वाली टर्म है उसको आयोटा वाली टर्म में ऐड कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ थ्री आयोटा माइनस का है, यहाँ थ्री आयोटा प्लस का है, तो ये तो कट गया, तो ये जीरो हो गया, ठीक है। प्लस फाइव फाइव क्या हो गया, फाइव प्लस फाइव टेन हो गया, तो यहाँ हम क्या लिख देंगे टेन, ठीक है, क्योंकि माइनस थ्री आयोटा और minus three iota plus three iota वाली टर्म तो कट गई, आयोटा की टर्म आयोटा में से ही माइनस होती है या प्लस होती है, ठीक है। इसको हम किसी रियल नंबर में से प्लस से माइनस नहीं कर सकते। सिमिलरली यहाँ क्या है टू आयोटा और यहाँ क्या है सिक्स है, तो ये आ जाएगा टू आयोटा प्लस सिक्स। अब three plus five iota plus minus two minus seven iota, तो थ्री को हम टू में ऐड करेंगे, ठीक है, टू का आगे माइनस है तो माइनस हो जाएगा, थ्री माइनस टू वन, ठीक है। और जो आयोटा वाली टर्म है उसको आयोटा वाली टर्म में ऐड करेंगे, तो five iota minus seven iota क्या होता है टू आयोटा, ठीक है। सिमिलरली आपको सबको ऐड कर देना है, six minus two iota, seven iota minus seven iota मतलब zero, one minus four iota minus four iota, तो वन एज इट इज, ठीक है, real number as it is, iota वाली टर्म में ये ऐड होगा तो आ जाएगा प्लस का minus four iota minus four iota minus का एट आयोटा, ठीक है, माइनस है ना तो माइनस का एट आयोटा, मल्टीप्लाई नहीं हो रहा ना, ऐड हो रहा है, तो दोनों का आगे माइनस है तो यहाँ पे माइनस लगेगा। Similarly minus two iota plus seven iota plus three minus five iota, तो ये क्या आ जाएगा आपके पास one plus two iota, four iota plus one plus four iota, ये आ जाएगा one plus eight iota. Four iota को फोर आयोटा में ऐड कर रहा है, बाकी one as it is. Seven plus seven क्या होता है फोर्टीन होता है। तो ये हमारे पास आ गई ए प्लस ए थीटा, ठीक है, ए प्लस ए थीटा आ गया। हमें ए प्लस ए थीटा थोड़ी चाहिए, हमें तो half A plus A theta चाहिए, तो इसको क्या करेंगे डिवाइड कर देंगे वन बाई टू, मतलब कि टू से डिवाइड कर देंगे, मतलब कि वन बाई टू से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ए प्लस ए थीटा आ जाएगा, half A plus A theta आ जाएगा, ठीक है। तो हाफ को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा फाइव आएगा।
हाफ को टू आयोटा प्लस सिक्स से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आ जाएगा, टू, देखो टू आयोटा प्लस सिक्स से मल्टीप्लाई किया हाफ को, तो ये टू इसके नीचे भी आ जाएगा, टू इसके नीचे भी आ जाएगा, मल्टीप्लाई करने का ये तो मतलब है। तो टू से टू कट गया तो ये आयोटा बचा, टू से टू थ्री ज़ा सिक्स हो गया, प्लस थ्री बचा, आयोटा प्लस थ्री या थ्री प्लस आयोटा लिख लो। सिमिलरली यहाँ आ जाएगा हाफ माइनस आयोटा, ठीक है, सॉरी हाँ हाँ हाफ माइनस आयोटा आ जाएगा। यहाँ क्या आ जाएगा, थ्री माइनस आयोटा, ज़ीरो से टू को डिवाइड करोगे तो ज़ीरो, इससे टू को डिवाइड करोगे तो हाफ माइनस फोर आयोटा आ जाएगा, इससे टू को डिवाइड करोगे तो आ जाएगा आपके पास हाफ प्लस आयोटा, इस, इसको टू से डिवाइड करोगे तो क्या आ जाएगा आपके पास, हाफ प्लस टू फोर होता है तो फोर आयोटा, और इसको डिवाइड करोगे तो सेवन आ जाएगा। तो हमारे पास ये टर्म आ गई half A plus A theta इसके इक्वल आ गया। अब हमें क्या निकालना है, half A minus A theta निकालना है। तो ए थीटा तो हमारे पास ऑलरेडी है, ठीक है, और ए भी हमारे पास ऑलरेडी है, तो ए माइनस ए थीटा कर देते हैं, ठीक है। इस matrix को जो गिवन है ए matrix, इसको ए थीटा से माइनस कर देते हैं, सॉरी सॉरी जो हमारे पास ये matrix है ए थीटा जो हमने निकाल ली है, इसको ए में से माइनस कर देते हैं, तो ए माइनस ए थीटा आ जाएगा। तो ए माइनस ए थीटा निकालते हैं, तो ए matrix हमारे पास क्या थी वो लिख देता हूँ मैं यहाँ। तो ए हमारे पास ये matrix आ गई है, माइनस, अब हम ए थीटा वाली matrix लिख देते हैं जो हमने निकाल ली है, ठीक है। तो ये हमारे पास matrix हमने लिख दी ए थीटा। अब सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, five minus three iota minus five plus three iota, तो ये आ जाएगा five minus three iota minus five plus three iota, तो ये क्या आ जाएगा five minus three iota minus five minus three iota, ठीक है। माइनस से मल्टीप्लाई कर दिया, ये टर्म माइनस ये टर्म, यही लिखा है, ये टर्म माइनस ये टर्म, माइनस अंदर मल्टीप्लाई हो गया तो ये आ गया। अब यहाँ से फाइव से ये फाइव कट गया, बचा क्या यहाँ minus three iota minus three iota, तो ये क्या बन जाएगा माइनस सिक्स आयोटा, ठीक है। ये टू आयोटा माइनस सिक्स, तो two iota minus six, three plus five iota minus minus two minus seven iota, इसको हम ऐसे ले सकते हैं थ्री प्लस फाइव आयोटा, ठीक है, माइनस में ये minus two minus seven iota, ठीक है, ये टर्म। तो माइनस को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ प्लस आ जाएगा, यहाँ भी प्लस आ जाएगा, ठीक है। तो थ्री को हम रियल नंबर में ऐड करेंगे, रियल नंबर को रियल नंबर में ऐड करेंगे, तो थ्री प्लस टू क्या होता है फाइव, और इमेजिनरी नंबर को इमेजिनरी नंबर में ऐड करेंगे, five iota plus seven iota क्या होता है ट्वेल्व आयोटा, ठीक है, तो फाइव प्लस ट्वेल्व आयोटा आ गया।
तो लिख देते हैं। सिमिलरली आपको सबको ऐसे सब्ट्रैक्ट करना है। Six minus minus two iota, तो माइनस माइनस प्लस हो गया, तो six plus two iota. Seven iota minus minus seven iota, minus minus plus हो गया, मतलब कि प्लस सेवन आयोटा, तो ये seven iota plus seven iota fourteen iota. Similarly minus sorry one minus four iota minus minus four iota, तो ये माइनस का फोर आयोटा है, तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, फोर आयोटा से फोर आयोटा कट गया, बचा क्या वन, ठीक है। सिमिलरली आपको ऐसे सब्ट्रैक्ट कर देना है कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को। तो यहाँ आ जाएगा minus five plus twelve iota, तो ये हमारे पास ए माइनस ए थीटा आ गया। अब हमें ए माइनस ए थीटा थोड़ी चाहिए, हमें तो इक्वेशन नंबर वन से क्या चाहिए, half A minus A theta चाहिए, ठीक है। तो हम हाफ से भी मल्टीप्लाई कर देंगे, तो half A minus A theta क्या आ जाएगा, इस पूरी matrix को किससे डिवाइड कर दो, टू से डिवाइड कर दो, ठीक है। तो six iota minus six iota को टू से डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा, माइनस का थ्री आयोटा। इसको डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा, ए टू आयोटा माइनस सिक्स को टू से डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास आयोटा माइनस थ्री। इसको डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारे पास, टू से तो आ जाएगा five by two plus six iota. इसको डिवाइड करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा थ्री प्लस आयोटा, ये आ जाएगा सेवन आयोटा, ये आ जाएगा हाफ, ये हमारे पास क्या आ जाएगा minus five by two plus six iota, ये आ जाएगा माइनस वन बाई टू और ये ज़ीरो का ज़ीरो, ठीक है। तो हमारे पास half A minus A theta भी आ गया और half A plus A theta भी आ गया। तो हमारे पास इक्वेशन नंबर वन से क्या है, फ्रॉम इक्वेशन नंबर वन हमारे पास क्या है कि जो ए होता है वो half A plus A theta के equal plus half A minus A theta के इक्वल होता है। तो हमारे पास ए matrix क्या है, five minus three iota, two iota, three plus five iota, six seven iota, one minus four iota, minus two plus seven iota, four iota और सेवन। ये हमारे पास ए matrix है, ठीक है। इसको हमें किस किस फॉर्म में लिखना है, इसके और इसके सम की फॉर्म में, क्योंकि ये हमारी सिमेट्रिक matrix होती है, सॉरी ये हमारी Hermitian matrix होती है, ये हमारी Skew Hermitian matrix होती है, ठीक है। तो वो इसलिए हमें ऐसे लिखना है। तो half A plus A theta हमारे पास क्या आया हुआ है, ये रहा, ये आया है, इसको हम लिख देते हैं। तो ये है five iota plus three, half minus iota, three minus iota, zero, half minus four iota, half plus iota, half plus four iota और सेवन, ठीक है, ऐसे लिख दिया। प्लस में A half A minus A theta क्या है, ये है, इस matrix को लिख देते हैं minus three iota, three plus iota, minus five by two plus six iota, iota minus three, seven iota, half one by minus one by two, five by two plus six iota, one by two और ज़ीरो। तो ये हमारे पास Skew Hermitian matrix आ गई। तो ए को हमने Hermitian matrix, Hermitian plus skew Hermitian matrix की फॉर्म में लिख दिया, ठीक है।